अलो स्टूदेंस हम लोग डिसकस कर रहे हैं सिमेट्रिक पोटेंचिल फॉर फाइनाइट डैप्थ के लिए ट्रांसिदेंटल एक्वेशन्स हम लोगों ने देख ली थी और इसमें हम जो आइगन फंक्शन्स निकाल चुके हैं आइगन फंक्शन्स हम दोनों अब आती है बात आइगन वेल्यू की ठीक है आइगन फंक्शन तक का काम हमारा हो गया है अब हम बात करेंगे आइगन वेल्यू या आइगन मान तो नेक्स्ट हमारा जो है इसी में आइगन वेल्यू या आप इसे इनर्जी आइगन वेल्यू भी कह सकते हैं उर्जा आइग तो बिलकूल ज kidding तरीका वही रहेगा जैसे हमने पहले निकाला था लिखेंगे हम किसमें निकालते हैं रीजन सेकेंड में जो सेकेंड में रिजन सेकंड में जो घ्रnonरा चैनली है तो उसमें क्या करते हैं उसके लिए जो हमारे पास जो एक्वेशन है ना हेलफा इस इकोस टू बीट टैने मनलब जो ट्रांसिडेंटल एक्वेशन है उनको ग्राफिय विदी से हल करते हैं पिछली बार भी हमने ग्राफिकल सुलूशन उसका निकाला था दो ग्राफ बनायते दोनों के लिए ठीक है तो सेम वैसे ही उसको ग्राफिकल मैथड से यहां पर भी हम लोग क्या करेंगे सॉल्व करेंगे तो हम यह लिखेंगे तो फाइंड दा इनर्जी आइगन वेल्यू इनर्जी आइगन वेल्यू आफ बाउंडड़ पार्टिकल्स बाउंड़ पार्टिकल्स वी यूज ग्राफिकल मैथोड ग्राफिकल मैथोड तो सॉल्व तो सॉल्व ट्रांसिदेंटल एक्वेशन्स ट्रांसिदेंटल ठीक है यानि की एनर्जी आइगन वेल्यू ऑफ बाउंड पार्टिकल इसमें एक और चीज लिख देना इन रीजन सेकंड कौन से रीजन में इन रीजन सेकंड और रीजन सेकंड के है जिसमें एक्स की वेल्यू माइनस एगन वेल्यू के बीच किया है तो उस रीजन में अगर हमें इनर्जी आइगन वेल्यू चाहिए तो ट्रांसिदेंटल एक्वेशन को क्या किया जाता है we put capital X is equal to beta A by 2 और capital Y is equal to alpha A by 2 याद होगा आपको और यह जो दोनो quantities हैं यह विमाहीन राशिया है यह आप याद रखें dimensionless quantities हैं दोनो ही चाहे तो आप check कर ले ना dimensionless quantity दोनो नियतांक हैं विमाहीन हैं यह दोनो ही ठीक है तो देखें क्या करते हैं हम उसके लिए transcendental equation क्या है alpha is equal to कितना है हमारे पास beta 10 beta A by 2 फिर हम क्या करते हैं दोनों side A by 2 से multiply करते हैं ठीक है इधर भी और इधर भी alpha A by 2 से इधर alpha A by 2 से इधर alpha A by 2 इधर आजाएगा और इधर कितना हो जगा beta A by 2 से multiply कर दी हमने और 10 क्या आजाएगा beta A by 2 तो यह equation किसमें convert रहती है जो alpha A by 2 है उसके जगह पर अपन Y रख सकते हैं और जो beta A by 2 है उसके जगह पर हम क्या रख सकते हैं X रख सकते हैं तो और यह 10 और यह भी क्या हो गए beta A by 2 भी X होया तो यह हमरे पास पहली equation यह किसके लिए आती है for even state याद है आपको वहाँ भी ऐसा ही था even state यह किसके लिए आती है sum अवस्थाओं के लिए ठेक है फिर हम गया करते है same ऐसे ही यह तो गई पहली दूसरी यह तो first transcendental equation है दूसरी transcendental equation क्या है हमारे पास alpha is equals to minus beta cot beta a by 2 यही तो है दूसरी transcendental equation या अभी जिये समीकर्ण इसको आप बोलते हो फिर से हम a by 2 से दुनों साइड मल्टिप्लाइ करेंगे तो इधर क्या जाएगा alpha a by 2 इधर क्या जाएगा minus beta a by 2 और साथ में cot beta a by 2 सही है फिर यह जो alpha a by 2 है इसको हम फिर से एक इसको हम क्या लेखेंगे y लिखेंगे और इसको क्या लेखेंगे x लिखेंगे और इसको क्या लेखेंगे cortex तो यह दूसरी equation आ गई यह किसके लिए आ गई for odd states और अगर आपको याद होगा तो हमने दोनों का अभी बताती हूं इसके बाएब हमने क्या किया alpha square plus beta square की value निकाली थी ठीक है यहन气 की दूनों capital x square plus capital y square निकालो जरा कितना आएगा capital x square plus capital y square कितना हैगा beta square alpha square a square by 4 तो यह कितना हो गया alpha square plus beta square a square by 4 है ना पहले भी किया था सेम चल रहा है हमारा आप तक जो अलफा की वेल्यू यहां पर अलग है ध्यान रखना अलफा बीटा वहां लगते हैं यहां अब्विसे बता है केस तो डिफरेंट है ना अलफा की वेल्यू यहां पर हमने कितनी रखी है टू एमी मॉड़ी बाइच कट आपको ध्यान भी रखना है यह दोनों वेल्यू में निकाल रखेंगे यह दोनों वेल्यू हम उठा कर कहां रखेंगे यहां रखेंगे तो हमारे पास क्या जाएगा देखो लिख देती हूं चलो एक स्टेप बढ़ा देंगे टू एम अपॉन एच कट स्कुएर और साथ मे a स्क्टा कर जाएगा और साथ में v0 भी तो है गामा तो इसको बोलते हैं घामा तो हमारे पास क्या आ जाता है therefore x square plus y square is equal to gamma square ये किसकी equation है ये एक circle की equation आती है याद है वहाँ पे भी किया था हमने ऐसा ठीक है तो हम क्या करते है हम कैसे even state और odd state के लिए अलग-अलग graph बनाते है even state में हम क्या करते है कि हम अलग-अलग radius के लिए gamma क्या है radius मतलब ये एक ऐसे circle की equation आ गए फिर से जो कि center जिसका center का है origin पर मूल बिंदू पर 00 पर ठीक है और जिसकी radius कितनी है गामा और गामा की value कितनी है ये रही आपको पताओ नीचे ये side में फिर gamma is equals to under root इस पे question आ जाता है बें numerical ठीक है अब आप मेरी बात सुनो ध्यान से तो ये जो gamma है वो radius है हमने क्या क्या था हमने अलग-अलग radius के लिए gamma is equals to 1, 2, 3 इन सभी के लिए different different radius के लिए हमने circle बनाए थे और उन circle को हमने पतिछेद कराय था जब sum state का बनाना है even state का तो even state के साथ जहां जहां पतिछेद करेंगे वहाँ वहाँ आइगन value मिल गई थी तो वह आइगन value किसके लिए हो गई sum आवस्थाओं के लिए फिर हमने क्या किया दूसरा graph बनाया था वहाँ पर हमने फिर से different different radius के लिए graph की चे थे और उसका परतिछेदन देखा था दूसरे वाले के साथ यानि कि for odd state के लिए तो वहाँ पर odd state के लिए आइगन value आगे थी किया था ना हमने एक काम तो सेम काम यहाँ भी करेंगे समझ में आ गई पहले इसको बता देती हूँ मैं है नंबर कितना ढाले है तक हो गई थी है ना तो इसको डाल दो आप 26 है ना इसको डाल दो आप 27 और इसको डाल दो आप 28 ठीक है तो हम कैसे लेकेंगे equation 28 represents an equation of circle that is centered at origin centered at origin and its radius is and its radius is gamma यानि कि एक ऐसे वरत को पताता है जो कि origin यानि कि मूल बिंदू उपर केंदरित है और जिसकी जो ट्रिज्जा है वो कितनी है कितनी है अब ही gamma और gamma की value हम लोगों को पता है तो हम क्या करते है ग्राफ कीशते है ना तो हम क्या लिकेंगे to find the energy eigen value energy eigen values of bounded particles of bounded particles we plot a graph we plot a graph in which intersection of हिंदी में बता दुए है भी लिकलो पहले intersection of x square plus y square is equals to gamma square and x is equals to y y is equals to x tan x ये किस के लिए for even states ठीक है intersection of x square plus y square is equals to gamma square and y is equals to x tan x ठीक है और यानि कि या या तो intersection इन दोनों का देखेंगे या फिर x square plus y square is equals to gamma square and y is equals to minus x cortex for odd states in which intersection ठीक है state represents represents the eigen value in both states यानि कि odd के लिए भी और even के लिए भी हिंदी में सुनो तो हमने क्या बोला यह समझ में आ गया यहां तक को दिक्कत नहीं है फिर क्या लिखो गया कि परिबद कणों की उर्जा आइगनमान ग्याद करने के लिए हम एक ग्राफ खींचते हैं या एक वक्र बनाते हैं या खींचते हैं जिसमें किस-किस का परती छेदन बिंदू एक स्क्वार प्रस वाई स्क्वार इसको ग्राफ है उसका जो परती छेदन बिंदू है या फिर दूसरा ग्राफ किसका बनेगा इस वरत का और यह विशम अवस्थाओं के ग्राफ का परती छेदन बिंदू किसको बताता है एनर्जी आइगन वेल्यू या फिर किसको अवस्थाओं में प्रदेशित करता है समझ में आ गई बात आपको आपको बात समझ में आने चाहिए में आप इस बात पर फोकस मत क्या करो कि एक एक वर्ड की मैं हिंदी बताऊंगी हालां कि कोशिश करती हूं लेकिन पढ़ाते टाइम इस चीज पर ध्यान नहीं भी जाता क कभी कभी लेकिन आप कंसेप्ट क्लियर करने पर ध्यान दोगे न तो आपको हिंदी इंग्लिश का डिफरेंस आपको पता भी नहीं चलेगा आपको समझ में भी आ जाएगा और आप खुद लिख भी लोगे तो फोकस मत क्या करो बार बार इस बात पर कि हर वर्ड की हिंदी बताई जाए आपको बात समझ में आ रही है आप उसको हिंदी में अपनी लेंग्विज में भी लिख सकते हो समझ में आ गई तो बेसिकली मेरा काम क्या है मुझे दो ग्राफ बनाने है ठीक है एक बनेगा इवन स्टेट के लिए और एक बनेगा और स्टेट के लिए पहले अब सभी को अलग-अलग different different radius के लिए बनाएंगे तो मैंने यहां पर ले लिया यहां पर मैंने कह ले लिया 0 अलग-अलग points mention कर देते हैं यहां पर 1 है इधर 2 ऐसे इधर 3 इधर 4 ऐसे ही यहां पर भी मैंने 1 2 3 और 4 समझ में आ गई फिर मैंने क्या करना है ग्राफ खेंचना है ठीक है देखो तो जरा पहले radius कितनी है गामा इसी को स्टू 1 के लिए ऐसा graph बनेगा गामा इसी को स्टू 1 का फिर गामा इसी को स्टू किसके लिए 2 के लिए फिर हमने किसके लिए देखा था हम एक्चुली आप यू सोच रोगे कि मैंनम ने वह वाला क्यों लिया बता भ हो गया है ठीक है वह प्रती छेदन दिखाने के लिए क्योंकि हम इसका प्रती छेदन किसके साथ दिखाना चाहते हैं वाइज इको स्टू एक्स टैन एक्स के लिए कि कभी-कभी ग्राफ अगर मैं वालो तीन के लिए बना भी देती हूं है लेकिन वह उस जगह पर प्रती शेद नहीं करेंगा और वह लिमिट से भार हो जाएगा तो ग्राफ में शो करने के लिए हमने तीन डिफरेंट डिफरेंट रेडियस ली थी है कि गामा इस इकोस टू और गामा इस इकोस टू लीथी हमने तू रूट थ्री समझ में आगए बात आपको ठीक है अब देखो आप मेरी बात सुनो नहीं रोको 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 इस वहाँ पर हमने जो ग्राफ खीचे थे वह किसके लिए खीचे थे गामा इस इकोस टू लेकिन यहां पर वह इनके साथ बीए इंट्रसेक्टर नहीं करेगा बाई गामेस इको कर पाएगा थो पर और इस पर न तो इसमें अपन को थोड़ी से चेंज्ज़ करने पड़ेंगे gma is equals to 3 के लिए लेंगे ठीक है गामा इस इकोस्ट चलो में दूसरा बना देती हूं इसको रहने देना अलग से बना देती है इसके लिए अलग रेडियस पर करेंगे तो प्रतिछेतन बिंदू जो है सुविधा के लिए कहां लेते हैं गामा इस इकोस्ट वन थ्री और फाइफ पढ़ लेंग मालो आपने 10 रेडिंग ले ली 10 में से कोई भी 5 या 6 या 7 रेडिंग आप ग्राफ में शो करते हो बाकी की नहीं करते हो ठीक है क्योंकि जितनी सफीशन्ट है उतनी दिखा देते हो और कई बार हम देखते हैं कि वो पॉइंट ग्राफ में मेंचन करते हैं जिनके लिए ग्र ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन में हमें सुविधा हो इसलिए अलग-अलग बिंदू लिए गया समझ में आ गई तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना तो यह गामा इस इकोस्टू किसके लिए थी के लिए ठीक है फिर गामा इस इकोस्टू आगे किसके लिए ले ले ल यह तो आगे जाकर 5 पे यहां कहीं इस तरीके से यह ग्राफ आएगा 5 के लिए समझ में आ गई तो 1,3,5 इंस अभी के लिए लग-अलग ग्राफ आ गए फिर यह काटता कैसे है वो देखो किसके लिए कौन काटेगा y is equal to यह किसका ग्राफ है y is equal to x10x का समावस्थाओं के अग्राफ यह खीच रहें और दूसरा ग्राफ आता है इस तरीके से यह दोनों ही किसके ग्राफ है y is equal to x10x का समझ में आ गई फिर किसके लिए खहेंचेंगे अपन ये तो हो गया सम अवस्थाओं के लिए फिर किसके लिए खहेंचेंगे विशम अवस्थाओं के लिए उस 3 5 सही है अब यह कैसे काटेगा ठीक है थोड़ा सा आप ऐसी structure थोड़ी सी ध्यान करके जाना है ना प्रतिछेदन वाला ग्राफ कैसे बनेगा वो नहीं है आप लोगों किसले बस में तो ज़्यादा डीटेल में लोग फसिंगे भी नहीं यह ग्राफ किसका है y is equal to minus x cortex का क्योंकि हम पढ़ रहे हैं बीएसी हम पीएसडी नहीं कर रहे हैं ठीक है तो ऐसी बहुत सी बाते होंगी जो आपको डारेक्ट भी ध्यान रखने पड़ेगी फिजिक्स में ऐसे बहुत से फैक्ट्स होंगे जो एक्सपरिमेंटरियम डारेक्ट उठाएंगे फिर पीएसडी में क्या करेंगे अगर बीएसी में सब कुछ यह कर लोगे तो ठीक है तो जादा डीटेल में इसलिए नहीं जाते क अगर देखो जहां जहां काट रहा है वो रिए यह देखो इन इधर और अब देखो एट गामा इसटो बन एट नी फॉर गामा इसटो बन के लिए तो इधनी णुए अच्टेट मिलते है धात ईवद्ए एक अप पर ङामा इस हे स्टीट के वाल एक समावसथा मिलतीए । एक ऑड्र मिलती है और एक क्या मिलती आपको और मिलती हैивать के लिए गाम्य इस इक योश्ट कौनड डेखो नम तर्सक्री मिल रही है एक निया कि पार 830 रही है क्या ढ ह३ब और गामा इस इकोस तो 5 के लिए क्या क्या मिलती है आपको बताओ गामा इस इकोस तो 5 के लिए 1 एवन और 2 और समझ में आ गए यह दो समझ में आ गए बात तो यह आपका टॉपिक कंप्लीट हो गए नेक्स्ट में आपन शुरू करेंगे सिंपल हार्मोनिक औस लेटर ओके थ